देश में राष्ट्रव्यापी टीकाकरण के अंतर्गत अब तक छप्पन करोड़ चौसठ लाख से अधिक कोविड टीके लगाए गए हैं। पिछले 24 घंटों के दौरान छप्पन लाख छत्तीस हजार से अधिक लोगों का टीकाकरण किया गया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि कल छत्तीस हजार चार सौ एक नए कोविड मामलों की पहचान हुई। वहीं तीन लाख चौसठ हजार रोगियों का उपचार विभिन्न अस्पतालों और होम आइसोलेशन में चल रहा है। देश में पिछले 24 घंटों के दौरान उनचालीस हजार एक सौ संतावन मरीज स्वस्थ हुए हैं। अब तक करीब तीन करोड़ पंद्रह लाख पच्चीस हजार से अधिक रोगी ठीक हो चुके हैं। स्वस्थ होने की दर संतानवे दशमलव पाँच तीन प्रतिशत पर बनी हुई है। इधर Chhattisgarh में पिछले 24 घंटों के दौरान चौसठ मरीजों की पहचान की गई है। अब तक दस लाख तीन हजार नौ सौ चौंतीस लोग कोरोना पॉजिटिव हुए हैं, जिनमें से नौ लाख नवासी हजार चार सौ ग्यारह लोग स्वस्थ हो गए हैं। वर्तमान में नौ सौ चौहत्तर मरीजों का इलाज चल रहा है। कोरोना से बचाव के लिए अब तक प्रदेश में एक करोड़ पैंतीस लाख लोगों ने टीके लगवाए हैं, जिनमें से 45 वर्ष से अधिक उम्र के 90 प्रतिशत लोगों को दोनों टीके लग चुके हैं। वहीं 18 से 44 आयु वर्ग के 35 प्रतिशत नागरिक पहला टीका तथा 28 लाख लोगों को दोनों टीके लग चुके हैं। कोरोना मरीजों की औसत पॉजिटिविटी दर शून्य दशमलव एक चार प्रतिशत है।